Exclusive Rights क्या होते हैं और कैसे आप Exclusive Rights ले सकते हो Exclusive Rights का मतलब होता है आपने किसी भी company के कुछ भी चीज के rights रख लिए कि अब वो चीज मैं ही करूँगा जैसे कि मैं कपड़ों की बात करके चलूँ तो बहुत सारे international brands है जो कि इंडिया ने आने चाते है पर इंडिया के कुछ ऐसे norm से जिसके चक्कर मों directly आने पा रहें तो वो बड़ी बड़ी जो इंडिया की existing companies होती है उनके साथ type करते है बड़ी companies क्यों करते है क्योंकि उनका पहले से ही पूरा पूरा supply chain network बना होता जैसे के example मानके चलता हूँ कपड़ों की बात करके चलता हूँ तो अधित्य बिर्ला गुरुप के पास पहले से ही कपड़ों का पूरा network बना हुआ है उनके retail source अब कुछ बने पड़े पर अगर कोई international brand इंडिया में आना चाहेगा अधित्य बिर्ला brand के थ्रू में तो वो आ पाएगा क्योंकि पूरा उसको supply chain मिल लाएगा तो ये main चीज जो होता है exclusive चीज़े करने का वो यही होता है दूसरा तरीका क्या होता है अब वो brand आना चाहता था दूसरा आपने उनको approach किया आपने उनको कहा कि मैं आपको यहाँ पर लाना चाहता हूँ तो मेरे client थे आज से कुछ एक साल पहले उन्होंने एक US का brand था उसको इंडिया में launch करने के लिए पिछ मारा था उनको पूरा plan बताया पैसे दिये सब कुछ किया meetings करी, 5-10 meetings करी होगी उसके बाद जाके उसको इंडिया के उपर ले के आए तो दो तरीके होते है exclusive लेने के एक वो खुद आना चाहते है और आपने उनको बताया कि देखो मैं best हूँ क्योंकि मेरे पास यह सब कुछ है दूसरा आप उनको approach करते हो, उनको बताते हो कि आप यहाँ पे भी ला सकते हो, यह वाली audience को आप caterer नहीं कर रहे है पैसा मैं लगा रहा हूँ, आप देखो आप कैसे कर सकते हो आप माल दो बस